मस्त मगनमन अगले चेप्टर का टाइटिल सुबह चार बजे फिर थोड़ी देर के लिए सोने चले जाते हैं क्योंकि अगले दिन से शादी की रस्म शूरू होने वाले थे सुबह नैना, सुमित और अदिती जल्दी उठ जाते हैं क्योंकि यह तीनों ही जल्दी सो गए थे अदिती बोले लग रहा है सभी सो रहे हैं प्रिती हाँ बेटा सब भी लेट सो एते न तो आप लोग बैठिया हम चाय बना कर लाएं सब के लिए अदिती नहीं दादी आप बैठिया हम बनाते हैं चाय प्रिती नहीं बेटा अदिती आप उमें पराय कर रहे हैं आप बैठिया हम बस यूं गए और यूं चाय बना कर लाते हैं प्रिती फिर बैठिया अदिती का इंतिजार करने लगते हैं अधिती, चाए बनाने के लिए चली जाती है. थोड़े दिर बाद वो चाए लेकर आती है, तब तक राम भी आ जाते हैं, तो अधिती उनके लिए भी चाए लेकर आती है. सभी साथ बैठ कर चाए पिते हैं. राम बोले, तो बिट आपके घर में कौन-कोन है? सुमित और नेन कौन गोन है अदिती मा पापा और भाया और मैं राम अच्छा-अच्छा सभी बैठकर बात कर रहे होते हैं इसी बीच रिया और आरा-ध्या आती है और तीना को लेकर बाहर घुमने निकल जाती है अदिती दियम कहां जा रहे हैं रिया पास मेना एक मस्त मैगी और कुल्य वा जब तक सभी लोटकर घर आते हैं, यहां भी सभी जाग चोगे थे। अधिती इनके कमरे के बाहर पहुँच कर डू नौ करती है, थोड़े देर बाद राहूल केट खोलता है। फिर अपना सर अधिती की गोद में रख जेता है। अधिती, अभी बच्चों जैसे जिद कर रहे हैं आप तो। अभिनव फिर उसका हाथ पकड़ लेता है और चूम लेता है। अभिनव बोला, पता अभी एक कितना अच्छा सपना देख रहा था। अधिती, अच्छा, ऐसा क्या देख लिया। अभिनव, हमारे शादी हो रहे थी, हम लोना खूब खुशते और इसी बीच आपने उठा दिया। अधिती, हम आपके सामने हैं और आपका सपनों में ही जीना है। अभिनव, अभिनव फिर आगे बढ़कर अधिती के माथे को चूम लेता है। बोला, वो कहना कि जब तुम सामने होते हैं तो कुछ सूच ही नहीं पाता, तो अच्छा है सपने में ही सब सोच लेता हूँ। अधिती, अच्छा तू ऐसा भी है। अभिनव, हाँ बोलकर अधिती के होठों के करीब आता है और उसकी होठ चूम लेता है। दोनों कुछ तेर तक यूँ ही रहते हैं और फिर अलग होते हैं। अधिती बोली, उठकर नीची आचाओ और जाने लगती है। अभिनव, उसका हाथ पकड़ लेता है। अधिती, क्या हुआ। अभिनव, रुख जाओ न यहीं पर, कहां जा रहे हो। और उसे अपनी तरफ खीश लेता है। अधिती बोली, आप कहें तो हम कहीं जाएं नहीं, पर आप खुद ही कायब रहते हैं। अभिनव, अच्छा तो ऐसी बात है। बोली तो हम आपकी निजरों से दूर जाते हैं नहीं। इसी बीच राहुल बाहर आता है और गीला टाल अभिनव के मूँपर फेंकता है। अभिस सालिम मजनू, जल्दी ना ले। बना आज हम दोनों की खैर नहीं, और हां जल्दी। अधिती इस बात पर हसने लगते हैं। अभिनव, सालक दोस्ते हैं दुश्मन, जाने किस जन का बदला ले रहा है। इतना अच्छा हासा मूर बरबात कर दिया। राहुल बुला, बेटा नो टंकी मत कर और जा, जल्दी से तयार हो जा। आदिती, चला हम नीचे चलते हैं। दोनों फिर हसते हो हैं नीचे आते हैं। अभिनव भी तयार होने चला जाते हैं। पूरा दिन सभी का एक दूसरे के संग हसते गाते बीच जाता है और सभी शाम के तयारियों मिले जाते हैं। महनी की रस्म और इधर इनके फार्म हाउस पर पार्टी थी। शाम के वक्त राहुल, अभिनव, पीहु और पिया, महनी लेकर सुनाली दक्षी होने वाली वाइफ, उसके घर जोकी वहां से करीब दो किलो मिटर दूर था, वहां जाते हैं, चारों का वहां पर खुब अच्छ सुनाली के पास ले जाती हैं, तुनों जैसे ही सुनाली के पैर छुने वाले होते हैं, वो उन्हें रोग देती हैं, और सभी साथ बैठ जाते हैं, सभी बातों में लग जाते हैं, और कुछ लोग सभी के लिए चाय पानी लेकर आते हैं, उसके बाद महनी की रस्म शुरू ह जाती है और सब होल बैठ जाते हैं उसीवक्त एक लड़की रहूल के पास जाकर बैठते है रहूल की नजर जब उस लड़की पड़ जाती है तो उसकी नजर उसीपर ठेडर जाती है एक फल के लिए थो उसे लगा कि जैसे, वो कहीं सपनों के दुनिया में खो गया अभिनव, क्या हुआ, कहां खो गया भाई राहुल, उसकी तरफ देखकर कहीं नहीं और जैसे ही राहुल वापस मुर्ता है वो लड़की वहाँ से जा चुकी होते है पर उससे पहले वो राहुल के दिमाग में खलबली मुचा देती है पर वो अपना ध्यान वहाँ से नहाटा कर सामने देखने लगता है थोड़े दिर बाद जब सुनाली के हाथ में महंदी लग जाती है तो उसके बाद सभी पर डांस करने फ्लोर पर आ चाते है उदर फाम हाँस पर भी सभी खुशो कर नाज का रहे थे अदिती भी सब के सांग खुश थी और ऐसा लगी नहीं रहा था कि वो इन सब की बीच अंजान है फर उससे अभिनाफ को इंतिजार था रिया किसका इंतिजार है मैडम अदिती नहीं दी किसी का भी तु नहीं रिया हम वैसे एक बात कहूँ बड़ी सुन्दर लग रही है किसी की निज़र ना लगे तुझे और उसको एक काला ठीका लगा देती है रिया और आरा ध्या दक्ष को फ्लोर पर ले आते है और सब ही खुब देर तक नाचते रहते इदर राहूल को एक बार फिर वो लड़की नज़र आती है और अगली ही पल उसकी आखों के सामने से ओचलो जाती है राहूल मन में यह मेरा वहम है बस उससे ज्यादा कुछ नहीं और खुद के सर पर ही चपत मार कर डांस करने लगता है थोड़े दिर बार चानों वहां से सबसे विदा लेकर निकल पड़ते हैं वापस साम हाउस की तरफ गाड़ी के अंदर पिया बोली भाई आप दोनों भी न आप जल्दी से शादी कर लीजे पिहू अरे छोड़िये दोनों हमें के पूछेंगे अभी तक बताये भी नहीं दोनों ने पिया क्या नहीं बताये दि अभिनव अरे दि आप कैसी बात कर रहे हैं कुछ होना भी तो चाहिए न बताने लायक राहुल हाँ दि और आप से क्या चुपाएंगे पिहू राहुल के कान पगरतो है बोली रहने दो बिठा क्या क्या काणना में है दोनों के सब जानते हम हाँ ज्यादा पूछते नहीं सही वक्त आने पर बताई देगा राहुल जी दि पिहू अभी पसे एक बात पता जो हम सोच रहे है क्या वो सच है अभिनव आप लोग आचिता गलत होयो जो अब होगे पिहू तो मिलवा क्यों नहीं देता सबको अभिनव नहीं दे अभी से इतना खयाल रखा जा रहा है इनका लेकिन अभिनव वोला क्या आप लोग भी न जब देखो खिचाई करने पर उतर जाते हो लीजे हम पहुँच गए अभिनव गारी पारकिंग में लगाने चला जाता है और बागी सब अंदर जहां पर सबी सीधे तांस दोल पर पहुँच जाते हैं अधिती की नज़रें अभिनव को ढून रहे थी और उसकी आँखें गेट की तरफ थी राहुल उसके कान के पास आकर बोला थोड़ा सब्र करो क्योंकि जितनी बेकरारी इधर है न उतनी ही बेचैन वो भी है अधिती बस मुस्कुरा देती है राहुल फिर वहाँ से चला जाता है